हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, ये इंग्लिश का कंपलसरी का question paper है 2023 का, अगर आप पीयू से कर रहे हैं तो। ऑलराइट, हम इसमें question paper को अंडरस्टैंड करने वाले हैं, समझने वाले हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि आपको जो है 45 नंबर का question paper आता है, आपको तीन घंटे इसमें दिए जाते हैं, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फाइव से। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, explain with reference to the context any two choosing at least one from each part. आपके पास ये जो दिया गया है paragraph, what is throat box a music treasure on my gentle loving palm as I flow towards distant melodies of new horizons. और आपके पास सेकंड ये दिया है, I fear I have bungled again that last refinement of speech terrifies me, the balloon of poetry has grown red in face with repeated blowing. तो दोनों में से किसी एक पर, या तो ये या तो ये, एक आपको अटेम्प्ट करना है। इसमें आपको लिखना है रेफरेंस टू the context, यानी कि ये जो पोएम है ये किसने लिखी है और क्यों लिखी है। और सेकंड पॉइंट आपको इसका एक्सप्लेन करना है, हर एक लाइन को एक्सप्लेन करना है। तो आप कोशिश करना आपकी जो पोएम्स है आप उसको लाइन बाय लाइन समझ के जाओ, ठीक है। सेम आपको जो है ये जैसे पोएम में से आया था तो ये स्टोरी में से आया है। पहला जो स्टोरी में से थोड़ा सा पैराग्राफ ले लिया है कि this is our hope, this is the faith with which I return to the south, with this faith we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. With his faith we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. पहला ये दिया है, सेकंड आपके पास ये है, we all have company manners and home manners if you were to call on a strange family, ठीक है। तो इसमें भी आपको सेम ही करना है, या तो ये एक्सप्लेन करो जो आपको आता है, या ये एक्सप्लेन करो, रेफरेंस टू the context आपको बताना है। इसलिए कहानियाँ किसने लिखी है, जो आपकी स्टोरी है वो किसने लिखी है, आपको उनका नाम, ऑथर का नाम याद होना मैंडेटरी रहता है। कितने नंबर का है ये क्वेश्चन? ये पाँच नंबर का है। अगर आप एक पोएम में से अटैम्प्ट करते हैं, इसमें से अटैम्प्ट करते हैं, तो इसमें भी आपको पाँच नंबर मिलते हैं, तो दस नंबर आपको यहाँ पे मिलेगा। नेक्स्ट आपका आ जाता है क्वेश्चन एंड आंसर, ठीक है। इसको पढ़ लेना। Answer any two of the following question in not more than fifty to sixty words, ठीक है। तो आपको फिफ्टी से सिक्सटी वर्ड्स में कितने क्वेश्चन आंसर करने हैं, सिर्फ दो क्वेश्चन आंसर करने हैं। और आपके पास कितने सारे ऑप्शंस हैं, first, second, third, fourth, fifth. पांच क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है।
पहला जो क्वेश्चन कहा गया है, describe how the poet wishes to use his strength for self improvement and the improvement of others. कि आपको डिस्क्राइब करना है जो पोएट है वो क्या, कैसे विश करता है स्ट्रेंथ से अपनी सेल्फ इम्प्रूवमेंट करने के लिए और दूसरों को इम्प्रूव करने के लिए। सेकंड क्वेश्चन है, what kind of poetry does the poet refer to. जो सॉन्ग थर्टी सिक्स फ्रॉम गीतांजलि है, इसमें कैसी पोइट्री जो है पोएट रेफर करता है। एंड then third question है, describe the speaker's experience of home coming. घर होम कमिंग का जो एक्सपीरियंस रहा है स्पीकर का वो आपको बताना है। फिर है, what is symbolic significance of the sun, sky, winds and the hills. Poem का नाम भी दिया है, I know why the caged bird sings. तो आपको यहाँ पे सिम्बॉलिक सिग्निफिकेंस बताने हैं, सन का, स्काई का क्या रोल है, विंड्स का और हिल्स का। एंड then आपका लास्ट क्वेश्चन है इसमें, compare the state of the caged bird to women, Dalits and other oppressed people in India. ठीक है, तो आपको दो अटेम्प्ट करने हैं और ये कितने नंबर का है, ये है पाँच नंबर का। ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन होता है। एंड then next question हम पढ़ते हैं third, answer any two question in hundred to one twenty words each. यानी कि आपको इसमें भी तीन ऑप्शन दिए हैं, आपको दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स होने ज़रूरी है। पहला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, why does Shaw thinks we should not try to speak foreign languages too well. Second जो है बी है आपका पार्ट, जिसमें आपसे क्वेश्चन में कहा गया है कि ठीक है, तो पहला क्वेश्चन तो आपको समझ आ ही गया होगा कि यही पूछा है कि जो शो है वो ऐसा क्यों सोचता है कि हमें जो है जो फॉरेन लैंग्वेजेस होती है हमें अच्छे से बोलने की ज़रूरत नहीं है। ऑल राइट, हमें जो है ट्राई नहीं करना चाहिए फॉरेन लैंग्वेज को अच्छे से बोलने का। फिर बी है, do you approve of the conjurer's action of taking revenge, justify your stand. ठीक है, थर्ड है, what is the American dream and how does King relate his dream to the American dream. दो क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लेना, एक जो है तीन नंबर का है, दूसरा भी तीन का है, छः नंबर आपको मिल जाएंगे दो अटैम्प्ट करोगे तो। एंड then आपके पास आ जाता है फोर्थ क्वेश्चन, आपको इसमें पैराग्राफ लिखना है, वन पे लिखना है, तीनों आते ही नहीं कि तीनों पे लिख देना, आपका टाइम वेस्ट होएगा। फाइव नंबर का है, पहला था नॉइज़ पोल्यूशन, फिर है Beti Bachao Beti Padhao, and then knowledge is power. तो नॉइज़ पोल्यूशन भी ईजी है, हाँ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ भी ईजी है, नॉलेज is power, आपके पास नॉलेज है, it means you have power. ठीक है, सेकेंड फिफ्थ क्वेश्चन आपका आता last, read the given passage and answer the question that follow. ये पैसेज आपको दिया है, और इसके क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिए गए हैं। इसमें कोई चॉइस नहीं है, कोई ऑप्शंस नहीं है। पाँच दिए, पाँच के पाँच आपको पैराग्राफ को पढ़ के, पैसेज को पढ़ के फिर आपको अटैम्प्ट करना है। ठीक है, तो पैसेज आप पढ़ सकते हैं। Your last paragraph और sentence should bring what you have written to a neat, satisfy and living the read with the clear idea of what you have been saying. To write interestingly you must yourself be intensely interested. ठीक है, तो ये आपके पास दिया गया है पैसेज। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, इस पर क्या पूछा गया है। Write the name of the chapter and the writer का नाम और चैप्टर का नाम बताओ। What is needed to write interestingly, how can one become a successful writer, what guideline should one follow to write well, what should one avoid in good writing. Writing के बारे में ये सारा पैरा पैसेज और पाँच नंबर का है। ठीक है, तो डू एंड डायरेक्ट में आपको चेंज द वॉइस दिया है। ओबे योर पेरेंट्स का, they took no notice of me, trust in God and do the right, are you listening to my advice, वो is looking into this case. ठीक है, फिर बी है आपका filling the blanks blank, my friend is dash university professor, dash little knowledge is dash dangerous thing, dash rich as well dash poor, join the procession. ठीक है, डिटर्मिनर आपको बेसिकली इसमें बताना है। इसमें आपको बताना है suitable modal. You dash visit the doctor immediately as your symptoms are quite. फिर ये है आपके पास सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, पाँच है, पाँच नंबर के लिए है। ठीक है, सारे आपको अटेम्प्ट ही करने हैं। ओके, और फिर है इसके बाद एंटोनिम्स आपको पता होना चाहिए, पॉजिटिव ऑपोजिट वर्ड्स होते हैं एंटोनिम्स। प्रिटी का क्या होगा, अगली, ओकेशनली का, मॉडरेट, नेचुरल, क्विट, तो आप पढ़ के ज़रूर जाना। एंड देन इसके बाद है लास्ट में आपको क्या करना है, ट्रांसलेट करना है any four sentence in English. आपके पास कितने दिए हैं, one two three four five six दिए हैं, फोर आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। दवा लेने से पहले रोगी मर चुका होगा, मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ, अपना जीवन बीमा करवा लो, यह कवि और दार्शनिक दोनों है, सच कड़वा होता है, ट्रुथ इज़ बिटर। तो आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, प्रैक्टिस कर लेना। ऑल राइट, तो आपको और भी question paper की नीड है, let me know in the comment section. वैसे मैंने ऑलरेडी अपलोड भी कर दी है, you can check in the playlist. Okay, so thank you guys for watching my this video and all the best for your exam. Good luck.